कहते हैं कि सत्संग आयोजन के अंदर पगडण मजने से कई लोगों की मृत्ति हो गई टोटल मृतकों की संख्या 121 है जिसमें 2 पुरुष 112 महिला हैं 6 बच्चे और 1 बच्ची है 121 जो मृतक हैं उन सभी की शिनाक्ट हो चुकी है और पोस्मार्टम की प्रक्रिया जैसा जिलादीकारी महदे ने बताया सभी की पूरी हो चुकी है इसमें जनपत हातरस के 19 हैं बदाईयों के 6 हैं ललितपूर का 1 है काजगंच के 10 हैं अलीगड के 17 हैं शाजानपूर के 5 हैं आगरा 18 हैं फिरोजाबाद 1 है गौतमपुद नगर 1 है एटा से 10 हैं मत्रा 11 औरईया 2 बुलनशहर 5 पीलीभी 2 संबल 2 लखीमपूर 1 उननाव 1 गाजियाबाद 1 गौलियर 1 मोरेना मध्यप्रदेश में 1 पलवर हर्याना में 1 फरीदाबाद हर्याना में 4 और DK1 इटों टोटल 121 की संक्या है घ्टना की सुषना होते ही वरिष अधिकारीयों को संग्याणत होते ही तद्काल मौके पर पहुंचे और जन्दपत के सभी अधिकारियों के द्वारा जो प्रतम रिष्टियामलों के द्वारा जो काम चालू किया गया वो यूज तरह पर बचाओ और राध कारे कारण किया और प्रात्मिक्ता पर घायलों का इलाज कराना, समुचित इलाज कराना और मृतों को की शिनाक में पोस सरकार जो करे घृतना की विसतार पूरवक जाद Corin ingलों के सभाषता में समिति घ्रटित किई गई है इस संदर में थाना सिकंदर आउ में 27-24 को अभियोग पंचिग्रित किया गया था जो कि भारती नयाय सहीता की धरा 105, 110, 126, 223 और 238 के अंदर पंचिग्रित किया गया घटना की विवेशना को दो साथ तारीक को ही पुलिस अदिक्षक महदे द्वारा, राम प्रवेश, रायच, शित्रा दीखारी, नगर को स्थाना अंत्रित किया गया और इनके साथ एक से विवेचक के रूप में थाना प्रबारी कोतवाली विजय कुमार को से विवेचक निव्ट किया गया विवेशना प्रारम करते वे 6 लोगों की अभी गरफतारी की गई है विवेशना के करम में ADG जोन आगरादारा भी सभी जनपद में निगदेशित किया गया है अपने जनपद में गिरफतारी हे तू और जोन स्तर के उपर भी एक SOG टीम का घटन हुआ है जो की संगलित लोगों और संस्ता के सेवादार अधिकारी पदाधिकारी की भूमिका को जाज करे गी इसके अलावा रेंज लेवल की जित्ती भी SOG टीम है उनको पुलिस अधिक्षक हातरस के सयोगार्थ संबद किया गया है जैसा मैंने बताया छे लोगों की अभी गिरफतारी हुई है जिसके अंदर राम लड़ेते पुत्र रहबारी सिंग यादव निवासी भानुकूरा थाना कुरावली जनपत मैनपूरी उपेंदर सिंग यादव पुत्र रामेश्वर सिंग निवासी शिकूवाबाद जनपत फिरोजाबाद मेग सिंग पुत्र हुकम सिंग जनपत हातरस सिकंदर राव थाना इनकी गिरफतारी की गई है मनजू यादव पत्नी सुशील कुमार थाना सिकंदर राव इनकी गिरफतारी की गई है मुकेश कुमार जो की पुत्र मोहर सिंग ये थाना सिकंदाराओ के हैं इनकी गरफतारी की गई है मन्जु देवी पत्नी किशन कुमार यादव का चोरा थाना सिकंदाराओ चालेस वर्स इनकी गरफतारी की गई है इनकी गिरफ्तारी जो है थाना कोतवाली और सिकंदार राउ से की गई है विस्तार पूरवक जब इनसे अभी प्रतम जिष्टे हम लोग की पूस्ता जुई है तो इनके द्वारा बताया गया कि ये सभी लोग आयोजन समीती के मेंबर्स हैं और पूर में इनके द्वारा कई आयोजनों के अंदर भी पार्टिसिपेट किया गया है ये मुख्यता सेवादार के रुपे कारे करते हैं और आयोजक और इनकी सत्संग कमिटी में भीड खटा करना, चंदाय खटा करना इन सब प्रीजों का सहयोग प्रदान करते हैं साती साथ महाँ पर जो देखा गया है कि बैरिकेडिंग द्वारा भीड नियंतरन करना शर्दालू हेटू पंडाल के व्यश्टा करना, भाहनों की पार्किंग के व्यश्टा करना, कारेकरम स्थल पर, खणजा, बिडली के आपूटली, जनरेटर, सफाई व्यश्टा, इत्यादी इन लोग का कहना है कि हम लोगों के द्वारा खराई जाती है वहाँ पर जो एक जीज आपके आप लोगों ने भी देखा होगा, जो आपके वीडियोस आप लोग के पास आए, उन्होंने आपने भी देखा होगा कि उनके द्वारा ब्लैक कलर की डांगरी और जंगल वाली डांगरी और उनिफॉम पहनी भी थी तो इनके द्वारा बताया गया है कि एक रूपता हिर्टू वहाँ पर पिंग ड्रेस दी जाती हैं जिससे हम भीड को अपने हाँ से नियंत्रित करते हैं बाबा के अनुवायों के बारे में पता लगा कि उनके बारे में काफी माननेता हैं और बाबा के चरन रज लेने से बहुत सारे संकट डूर हो जाते हैं और हम लोग चरन जो बाबा की गारी तीव को काफीले को भीड से निकालने हैं तो आगे पीछे दौरते हैं उस दिन भी बाबा की चरन रज के लिए भीड गारी के आसपास आई तो सेवादारों ने भीड को रोका और जैसी काफिला आगे निकला तो सेवादारों ने भीड को चरण रज होने के लिए आयनिंत्रे छोड़ दिया उसके बाद महिला आए और बच्चे एक दूसरे के उपर गिर गए घटना जब हुई तो ये लोग मौके से फरार हो गए इनके द्वारा वहाँ पर किसी प्रकार का कोई सयोग वहाँ की पुलिस या प्रशासनिक व्योस्ता को नहीं दिया गया एक बाद जो और प्रकाश में आई कि वहाँ पर ये किसी भी विक्ति को वीडियो बनाने से रोकते थे वह पुलिस प्रशासन को जो अभी तक की हम लोग की पूस्ता जो साक्ष संकलने और जो वीडियो आप लोग के माध्यम से भी प्राप्त हुए उसके अंदर देखा गया है कि इनके द्वारा खुदी अपने आपको भीर नियंतन का प्रयास किया जाता है और किसी प्रकार की पुलिस वहाँ पर या प्रशाशन व्यस्ता को ये लोग एक तरह से अलाव नहीं करते हैं इनके अपने उसमें रिजर्वेशन से ये भी बात जो मुख्य अभी उक्त हैं जो प्रकाश मदूगर हैं उनके उपर एक लाग की गरफतारी का जोन लेवल के उपर आदेश किया जा रहा है एक लाग का जो कुरसकार होता है और गोशित किया जा रहा है शीकर उनके NBW की भी कारवाई की जाएगी और इसमें खासतोर से विवेशना में भी इस चीज को भी देखा जाएगा कि कोई आपरादिक साणियां किसी वेक्टी द्वारा या किसी संस्ता द्वारा तो नहीं है ये किसी साजिश्का तो हिस्ता नहीं था तो ये पोटल जैसा मैंने बताया छे लोग की गरफतारी हुई है अलग-अलग जगे के रहने वाले हैं वो लोग हम लोग के पास और भी details आई हैं, कुछ photograph आई हैं, कुछ poster banners आई हैं, कुछ हम लोग के द्वारा जो पूस्ताज के अंदर और चीज निकली हैं, जो और हम लोग के पास examination के लिए पूस्ताज की जाएगी और जैसे जैसे विवेशना के करम में हम लोग बढ़ेंगे, उसके अंदर जो भी साक्षे आते हैं, और लोग की भी जो भी सक से सक विदिक कारवाई होगी, इसमें दोशी होगी, उनकी खिलाफ की जाएगा अबी दो माइला है, इसमें गिरफ्तार हुई हैं, चार पुरूश है, यह सेवादार है, यह बेसिकली एक आप अगर वहाँ पर आप वीडियो भी देखेंगे वहाँ पे, तो यह कंपोजिट रूप से महाँ पे साथ में खड़े रहते हैं, और एक जैसा मैंने बताया, वह पर जो भी गाड़ी इसके पास जाएगा उसको रोकना, एक तरह से भीर को नियंतरन करना, यह उजिन सभी लोग वहाँ पर मौजूद थे, और भी लोग इनके साथी हम लोग कभी पूस्ताज में निकल के आया है, जो वहाँ पर मौजूद थे, जिन्नोंने अलग-अलग त पर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, अगर विवेशना में साख्ष निकल के आता है, और किसी का भी पूस्ताज नहीं हुई है, जैसे हमारी विवेशना के अंदर हम लोग आगे बढ़ेंगे, और अगर किसी का रोल, जैसा मैंने बताया, यह आज विवेशना का पहला दिन था, जो हमारा पहला दाइत्व था जब हैटना परसों में थी, कि जल्दी से जल्दी लोगों को रहत देना, इलाज कराना, और सीन और क्राइम को प्रिजर्व करना यह किया गया, विवेशना का पहला दिन होते वे, कल रात से जो गिरफतारी पूस्ताज की प्रक्रिय देखे, इस संदर्ब के उपर बहुत पहले भी हम लोग इस बारे में आप लोग को बता चुके हैं, और अब क्यूंकि इस संदर्ब में जैसा मैंने बताये कि माननी आयोग का घटन मुटूगा है, जो कि Honorable Justice के, Retired Justice के अध्यक्ष्णा में हैं, वो इस पूरे घटना की गहन इन्गूरी करेगी, किती भीव थी, किती आईती, क्या संसादन की अखे, अखे, आग बताया आख को कि अगर वेजना में किसी का भी रोल निकल के आता है, तो इस पाखे, अध्यक्ष्णा में हैं किसी का भी ज़वाना है पर कि ढदेखे कि गई थी तूर्फ के अंदर जैसा मैंने बतायाया वाहांने आयो का गटन हो थुका है वह पर ट्राफिक पुलिस भी तरना थी वह पर फायर की पुलिस भी तरना थी वहाँ पर सिभल पुलिस ही तरना थी प्रभाब जो अभी तक जानकारी आई है वही हैड करते हैं जो अभी तक की जानकारी है मैं अभी तक की जानकारी आप लोगों से शेयर कर रहा हूं मैंने बताया विवेशना में अगर कोई चीमिका अगर द्रूप पड़ेगी तो पूस्ताज की जाएगी आवशकता पड़ेगी वी विल डू इन दी कोर्स अफ इन्वेस्टिकेशन इस तू अरली उससे और कमेंट की जो है उनका रोल है कि नहीं है F.I.R. के अंदर वो नेम्ड नहीं है F.I.R. में रिस्पोंसिबिलिटी आयुजग की होती है आयुजग की रिस्पोंसिबिलिटी फ्रेम करते हुए उनको नेम्ड किया गया एक लाग रुपे का रिवार्ड उनकी उपर करा जा रहा है उनका NBW इशू कराए जा रहा है जो उनके साथ और्गनाइजिंग कमिटी के अंदर थे जो सेवादार थे जिन्नोंने भीड को मा रोकने का प्रयास किया जो वहां मौके से भाग गए जिन्नोंने पुलिस प्रस सब्सक्राइब करें वहां मौके सब्सक्राइब कर देख रहा है जो जिनके नाम से परमीशन ली गई नो वही मैं आपको बता रहा हूं जो वेद प्रकाश मदू करहें मदूकर जी की लोकेशन के लिए टीम्स लगी भी है मदूकर जी के उपर रिवाड दोशित किया गया है और मदूकर जी मुक्य रूप से हम लोग उनकी पूस्ताज के अंदर अगर उनकी भी पूस्ताज में कुछ और भी रोल निकल के आता है किसी का भी तो विल प्रोसीड अगरा जी करें लिए अपरातिक इत्यास की जानकारी हम लोग के दोवारा की जा रही है जो अभी तक जानकारी प्राप्ट हुई है वो जानकारी हुई है कि सन 2000 के अंदर ये हैं स्टेबल पत्स से इन्हों ने बियारेस लिया था और ये SPR ऑफिस जो होता है आगरा में वह अगरा में इनके उपर एक FIR लिखने की बात प्रकाश में आई है जिसके अंदर बात के अंदर इसमें एक्विटल हो गया था इसके अलावा कितने मुकदमे हैं ये जोन लेविल पे और इसके अलावा जैसा आपने देखा कि इनके अनुआई देश भर में हैं तो उनके वह अगरा में पुल कैसे तो क्या पुल से तो जी मैंने तो बिलकुल ये नहीं का कि कोई दोशी है नहीं है मैंने का है कि investigation is underway investigation as we proceed if some investigation provides evidences मुक्या पी गिरफतारी के अंदर और और भी ठीज निकल के आती तो भी बिल पुल से आज को है आज जो उनको ने छे लोगों की गिरफत चूचना है चल रही थी कि पुलिस गरफतारी नहीं कर लिया यह पुलिस की गरफतारी की संख्या है या एक्ती महिला हैं तो आज आप लोगों से संभाद इसलिए किया गया कि आज की तारिफ में ये safety है जिससे आपको अग्त कराए गया परमीशन इनके नाम से नहीं लीगी परमीशन इनके नाम से नहीं लीगी ठीक है? थाइक यूद्ध इस वोट पुलिस की लापरवाई और प्रशासनिक वैस्ता है इत्तु ही नायक आयोग का गठन किया गया है जो कि इस पायों में तस्दीक करेगा आयोग शीगर यहां पर विजिट करने वाला है नमबर वन, नमबर टू उसकी जो मैंडेट है उसके अंदर ये भी एसोपी है कि भविश्च के अंदर इस तरह की घटनाएं ना हो, उसके लिए कैसे कदम उठाने है क्या समुझित वैउस्ता करनी है तो मैं ये आपसे कही नहीं रहूं कि पुलिस की लापरवाई है या नहीं है इस संदर में मानने आयोग जो भी पुरुश और 4 महलाएं है साथ है उनकी तरफ से भी कहा गया है कि आयोग का गठन किया गया है कि स्थर पर लापरवाई हुई है पुलिस की तरफ से क्या लापरवाई कोई चूख हुई है पुरुशासन की तरफ से सब कुछ आयोक की रिपोर्ट में आगे देखने और सुनने को मिलेगा और उनकी तरफ से भी कहा गया है कि जो मुख आयोजक है उसके उपर एक लाक रुपए का इनाम भी घोशुत किया गया है हम उसे ट्रेस करने की कोशुश कर रहे हैं जैसे उसे पकड़ेंगे उसे पूश्टाश मे अगर कुछ और नाम सामने आते हैं तो फाई आई यार में उन नामों को भी बढ़ाये जाएगा बाबा की भूमिका और बाबा की घिरफतारी को लेकर उन से सवाल किया गया तब उन्होंने का कि अभी तक की अव्यँर्टेक में बाबा का नाम नहीं है ऐसे में उनकी माथुर की तरफ से किया गया 아니라 चार पुरोशप तक हमने मागले में गिरफतार किये हैं जाच अभी आगे बढ़ रही एक तरफ इस आईटि करने वाला है यह भी उनकी तरस से जानकारी दी गई कि जो नियाईक आयोग का गठन किया गया है कल आयोग के लोग वहाँ पर विजिट करेंगे वहाँ पर जांच परताल करेंगे उसके बाद एक प्रॉपर रिपोर्ट तयार होगी और इस रिपोर्ट के आधार पर आगे तय होगा कि किस स्तर पर लापरवाही हुई है चूप उसके गिरफतारी के बाद आगे तमाम और बातें निकल कर सामने आएगी हमारे सब्सक्राइगी सुमित शलब मातुर की तरफ से प्रेस्ट कांफरेंस की गई तमाम बातों का जिक्र किया गया मुख्य रूप से उन्होंने का कि हमें ये बताना था कि पुलिस ने अब तक क् किया है जाच प्रक्रिया अभी बे आगे बढ़ रही है और क्या-क्या जानकारे उनकी तरफ से साजा की गई वहां पर जो इस कारिकरम के आयुजट थे और ये पहले भी बावा से चुड़े हुएं पहले भी जितने कारिकरम हुएं उन कारिकरमों में ये आयुजट रहे हैं इनको गरफतार किया है जो मुख्य आरोपी है वेद्प्रकाश मधुकर उनकी गरफतारी के लिए टीमें बनाई गई जल्द ही गरफतारी की जाएगी उनके उपर एक लाग का इनाम आई जी शलब मातुर ने गोसित किया है जल्द ही मधुकर की लोकेशन भी ट्रेस कर रही है पुलिस को कुछ एविदेंस भी मधुकर के खिलाफ बने है अब फिलाल जो जांच आयो कमैटी बनी है जांच आयो और इस पूरे मामले में जाँच करेगी और जाँच के आधर पर जो भी तर्थ वह रिपोर्ट सामने आएगी उसके बात आगे पुलिस कारवाई करेगी पुलिस ना हला कि अभी कई लोगों को और भी हिरासत मिले रखा है जिन से अभी पूरी तरह से पूस्ताश चल रही है इस पूरे मामले में पुलिस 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 कर रही है और जो जो आएगी वो जो इन्वेश्टिकेशन करेगी उसके बाद और बड़ी कारवाई इस पूरे मामले में सामने आ सकती है पुलिस पुलिस प्रशासिन की लापरवाहिया चूक को लेकर भी सवाल किया गया सुमेट उन्से उस पर क्या कहा उन्हों ने इस पूरे मामले में सवाल किया गया कि इतना बड़ा कारेक्रम था और उसकी पर्मिशन दी गई थी और वहाँ पर सिर्फ चंद पुलिस कर्मी मौके पर पैना थे तो आईजी साफ तोर से कहा है कि इस पूरे मामले में विवागी जांच भी चल रही है विवागी इस पूरे मामले में कम भी निकली है उसके आदर पर उनके खिलाब विवागी और पुलिस की कारवाई की जाएगी अमल बलाई जाएगी जी वेद प्रकाश मदुकर की लोकेशन को लेकर कोई जानकारी कोई अपडेट अगर बाबा के साथ जितनी शिगवाटी थी तो यह घटना नहीं होती और यह सेवादार हों की ही लापरवाई है जो आयोजक है आयोजक वहाँ से तुरंट गटना की बाद तुरंट वहाँ से भाग गए और यह एपनी बड़ी घटना घटित हुई है मदुकर की तलास की जा रही है किसी भी जिनन के नाम आएंगे जितने भी आयोजक नाम आएंगे जो पूरे मामले में इन्वाल्व हैं उनको साथ तोर से करी उनके ख़राब कारवाई की जाएगी उनको गिरिफतार किया जाएगा इसी क्रब में इन छह लोगों को जेल आएगी और अभी ये साफ मेणी आज आ रही है या कि अधाल आए को लेके और सबीची को लिए भी और तो घृटना स्थर्णा निश्चर कड़ेगी उसके बाद जितने भी अधकारी और करमचारी है उनका बयान आयो कमेटी लेगी और उसके बाद जो आयो कमेटी इस पूरे मामले में investigate करने के लिए दो महीने का समय दिया गया है दो महीने से पहले ही आयो कमेटी इस पूरे मामले में जान सोपेगी और उसके बाद उसमें कारवाई अमल मलाई जाएगी जी बहुत शुक्रिया सुमित आपका हमारे साथ जुणने के लिए जानकारिम तक पहुचाने के लिए विवेशना प्रारम करते वे छे लोगों की अभी गरफतारी की गई है विवेशना के करम में ADD जोन आगरादारा भी सभी जनपद में निर्देशित किया गया है अपने जनपद में गिरफतारी हे तूँ और जोन स्तर के उपर भी एक SOG टीम का घटन हुआ है जो की संगलित लोगों और संस्ता के सेवादार अधिकारी पदाधिकारियों की भूमिका को जाज करे गी इसके अलावा रेंज लेवल की जित्ती भी SOG टीम है उनको पुलिस अधिक्षक हात्रस के सयोगार्थ संबद किया गया है रटना स्कल को सुबह तीन तारिक को सुबह ही फॉरन से टीम और फील्ड यूनिट वारा साख संकलन की तारवाई से गहन रूप से वहाँ पर साख संकलन की कारवाई की गई थी कल मॉर्निंग में जैसा मैंने बताया छे लोगों की अभी गिरफतारी हुई है जिसके अंदर राम लड़ेते पुतर रहबारी सिंग यादव निवासी भानुपूरा थाना कुरावली जनपद मैनपूरी उपेंदर सिंग यादो पुतर गामेशवार सिंग निवाईसी शिकवाबाद जनपत फिरोजाबाद मेग सिंग पुतर हुकम सिंग जनपत हातरस सिकंदा राउ थाना इनकी गरफतारी की गई है मंजु यादो पत्नी सुशील कुमार थाना सिकंदा राउ इनकी गरफतारी की गई है मंजु देवी पत्नी किशन कुमार यादो कचोरा थाना सिकंदा राउ चालेस वर्स इनकी गरफतारी की गई है इनकी गिरफ्तारी जो है ठाना कोतवाली और सिकंदाराउ से की गई है महाँ पर जो देखा गया है कि बैरिकेडिंग द्वारा भीर नियंतरं करना शर्दालू हेटू पंडाल के विवस्ता करना वाहनों की पार्किंग के विवस्ता करना पर खरंचा बिडली की आपूर्दी जनरेटर सफाई विवस्ता इत्यादी इन लोग का कहना है कि हम लोग के द्वारा खराई जाती है वहाँ पर जो एक चीज आपके आप लोगों ने भी देखा होगा जो आपके वीडियोज आप लोग के पास आए। उनके द्वारा ब्लैक कलर की डानगरी और जंगल वाली डानगरी और उनीकॉर्म पहनी भी थी तो इनके द्वारा बताया गया है कि एक रूपता हिर्टू वहाँ पर पिंक ड्रेस दी जाती हैं जिससे हम भीड को अपने हाप से नियत्रित करते हैं बाबा के अनुवायों के बारे में पता लगा कि उनके बारे में काफी माननेता हैं और बाबा के चरन रज लेने से बहुत सारे संकट डूर हो जाते हैं और हम लोग चरन जो बाबा की गारी तीव को काफीले को भीड से निकालने हैं तो आगे पीछे दौरते हैं उस दिन भी बाबा की चरन रज के लिए भीड गारी के आसपास आई तो सेवादारों ने भीड को रोका और जैसी काफिला आगे निकला तो सेवादारों ने भीड को चरण रज़ होने के लिए आयनिंत्रे थोड़ दिया उसके बाद नजला बच्चे एक दूसरे के उपर गिर गए घटना जब हुई तो ये लोग मौके से फरार हो गए इनके द्वारा वहाँ पर किसी प्रकार का कोई सयोग वहाँ की पुलिस या प्रशासनिक व्योस्ता को नहीं दिया गया एक बात जो और प्रकाश में आई कि वहाँ पर ये किसी भी विक्ति को वीडियो बनाने से रोकते थे पुलिस प्रशासन को जो अभी तक की हम लोग की पूस्ता जो साक्ष संकलन है और जो वीडियो आप लोग के माध्यम से भी प्राप्त हुएं उसके अंदर देखा गया है कि इनके द्वारा खुदी अपने आपको भीर नियंतन का प्रयास किया जाता है और किसी प्रकार की के उपपर आदेश किया जा रहा है एक लाग का जो कुरसकार होता है और भोशित किया जा रहा है उप्षीकर इनके MBW की भी कारवाई की जाएगी और इसमें खास तोर से विवेशना में भी इस चीज को भी देखा जाएगा कि कोई आपरादिक सानियन किसी वेक्टी द्वा लेव बोगो